हलो एवरिवान एपीज़ोट के स्टार्ट में दिखाते हैं सुन के आत में मोवी टिकेट रहा था वैप असे के तरफ दिखा रहा था प्लेस raped में दिखाते है जब ऑंकसा ने सुना को मोई टिकेट दिया था तो एक कुछ भी नहीं जहता और थोड़ा सीट नचरन आता है तो अंकसा सुन से फुचता है क्या होगा कोई重要 हैं कोई प्रोब्लेम नहीं है और वैसंड से कहता है कि हम दोनों की टिकेट है और यह फिलस्पीक खतम हो जाता है सुन अपने फॉन में और खुद की फोटो देखकर बहुत जादा रोने लाग जाता है और फिर पर वह से कहता है मुझे नहीं पता यह सब तुम्हें कितने दिन तक और सेंड करना पड़ेगा मुझे कुछ समस्ने आ रहा है मैं क्या करूं और यह कहकर सुन बहुत जादा रोने लाग जाता है दूसरी तरफ अगले दिन जब वह स्कूल जाता है तो यह काफी जादा दुखी था ना को देखकर कहती यह क्या हुआ तुम्हारा चेरा क्यों उत्र नहीं है ना कहती है क्यों क्या उसने तुम्हारे साथ जाने से मना कर दिया ना कहती है नहीं उसने मना नहीं किया ना कहती है तो फिर तुम को ज्यादा ही सोच रहे हूं और क्या तुम्हें भी थोड़ा सा अजीब लेता है ना कहती है पर थोड़ा सा अजीब तो है लेकिन जैसा कि तुमने मुझे उसके बारे में बताया, इसा लगता है कि तुम्हें उसके बारे में ज़्यादा कुछ बता नहीं। औंकसा कहता है हाँ और तुम्हें क्या लगता है कि हम किसी इसी परसन से प्यार कर सकते हैं जिसे हम ज़्यादा जानते भी ना हो ना कहते हैं तुम अपने बारे में बात कर रहे हो तो अंकसा कुछ नहीं कहता है और बस स्मेल कर देता है तब ही वहाँ पर ओम और माकरोन भी आ पढ़ें तो कुछ नहीं कहते हैं और बस उंकसा स्वाइल करने लगता हैं नेकसे दिखाते हैं अगर तुम्हें मुझ पर यकीन नहीं है तो उंगसा यहां पर आए तो तुम उसके लिए भी बना देना और वह तुम्हें बता देगा जुन कहता है लेकिन अंगसा को कोफी इतनी ज़्यादा पसंद नहीं है नान कहती है उंगसा नहीं मुझे बताया कि तुम एक चूप की थलास में हूँ तो तुम मेरे पा सुपारा होना जीए और तुम मेरे साथ काम नहीं करना चाहते तो कोई बात नहीं है सुनецा vibration को किचन में देखता और उसे देखकर काफी ज़्यादा सप्राइज होता है नान ओंगसा से कहती है आज उसने सुन को कोपी बनाना सिखाया है और उसने पहली बार में बहुत ज़्यादा अच्छी कोपी बनाई है जबकि उसने जब ओंगसा को सिखाया था तो उसने पहली बार में इतने अच्छी कोफी नहीं बनाई थी तो यह सुनकर ओंगसा सुन से कहता है क्या तुम मेरी जोब जीना चाहते हो सुन कहता है हाँ और नान ने भी मुझे यहाँ पर काम करने का उफर दिया है ओंगसा कहता है ठीक है लेकिन तुम्हें मेरे लिए एक कफ कोफी बनानी होगी और अगर वह मुझे अच्छी नहीं लगी तो तुम यहाँ पर काम नहीं कर सकते सुन कहता है ओंगसा कहता है अगर तुम्हें कुछ पूछा हो तो तुम मुझे पूछ सकते हो सुन होके कहता है और कोपी बनाने लगता है अंगसा देखता है सुन ने अपरोन नहीं पेहन रगा तो वैं उसे अपरोन पेहना ले रगता है तभी सुन पीचे गोमकर अंगसा का अपरोन ठीक करने लगता है तभी नान कहती है तुम दोनों क्या करूँ काम करने वाले हो या फिर नहीं यहाँ पर कोई और भी है तो अंगसा दूर अट जाता है और फिर काम करने लग जाता है और जब अंगसा बाहर खे रहा था तो सुन अंगसा के लिए कोपी बना कर लेकर आता है अंगसा टेस्ट करता है और कहता है ठीक टाक है और सुन कहता है तुम्हें खेनने से पहले युनिफॉर्म चेंज का लेनी चीए, वाना ये गंती हो जाएगी। होंगसा कहता है, क्या तुम सभी बड़ों की यह यादत होती है, मेरी मौम बे मुझसे इसे ही कहती है। होंगसा कहता है, क्योंकि तुम हमें से दूसरों को परिशान काने वाले ही काम करते हूं। होंगसा कहता है, इसा है क्या। और यह कहकर बस उनके सोल्डर पर सर रख कर शो जाता है। होंगसा कहता है, नीदा रही है। सुन हां कहाता है, उंगसा सुन से कहाता है, एक बार मैंने किसी से सुनाता, अगर हम किसी परसन को अच्छे से जानना चाते हैं, तो मैं उस परसन के साथ मुवी देखनी जाना चाहिए, और वही सब सुनने चाहिए, जो उसे पसंद है, और वही बुक्स रीड करनी चाहिए, जोए पढ़ना पसंद करता है तो इसमें क्या हुआ अंकसा उटकर कहता है मैं आपके बारे में और चाना जादऊ हुंं हम डोनों एक साथ मूजी देखनी चाले उसके फैवरेट मुई देखी थी इसलिए क्या तुम मेरे साथ फिर से देखना चाहते हो तो ओंसा हा कहा देदा है सुन कहता है लेकिन उसके लिए हमें पहले टीवी को रिपैर करना होगा ताकि हम दोने एक साथ मुवी देख सके वंसा कहता है अगर तुम इस टोर बंध होने के बाद उसे ठीक कर द आते हैं सुन और सुन में से सबसे ज़्याद अच्छी कफी किसने बनाई यह बहुत ज़्याद आपको तुमेरे बिल्कुल भी फिकर नहीं है तो दान कहती है मैंने तुम दोनों को यह कोफी बनाना शिका है तो मैं तो अच्छे से सिखाऊंगी और तुम दोनों ने बहुत अची कोफी बनाई है लेकिन जब मैं सुन को कोफी बनाना शिखा रही थी तो रहे मुझे बहुत द्यान से सुन रहा था जबकि मैंने जब तुम उससे हचारों सवाल कर रहे थी तो वह दोनों एक दूसरे को देखकर स्मायल करने और पता नहीं अंकल बस सुन के तरफ ही दिखी जा रहे थी सुन जब अपने लिए DVD ढूंड रहा था तब ही वहाँ पर सुन आ जाता है सुन को जब स्टोर में मौली नजन नहीं आ थी तो अंकल से कहता है आज स्टोर पर कोई नहीं है अंकल कहते हैं मेरी बेटी अपने रिस्तेदारों के आपर मिलने गई वी है तो एक उस दिनों में लोट आएगी तो फिर स्टोर के कहता है और DVD ढूंडने के लिए चला जाता है और सुन बस स्टोर के तरफ ही देख रहा था अंकल कहते हैं तुमारा मतलब यह है कि फूचर में मेरे साथ बोट पूरा होने वाला है सुन कहते हैं हाँ साइद हो सकता है और यह कहकर सुन स्वान की तरफ देखने लग जाता है जो अभी भी DVD ढूंडने में बिजी था तो फिर सुन वास ही चला जाता है दूसरी तरफ अंकसा टीवी को ठीक करा था और तभी वापर सुना जाता है और वैं अंकसा को देखकर कहता है क्या हुआ कि यह ठीक हो गया अंकसा कहता है इससे अभी के लिए तो काम चलाया जा सकता है तो फिर सुन अंकसा के सर पर हाथ रखकर कहता है और पिर उसे मुवी दिखाता है ऐसमा मुवी को देखकर खearता है ये तो माय करल मूवी है सुन कहता है है और क्या तुम मेरे साथ देखना चाहते हो तो ऐसमा हा कहता है और फिर वो दोनौ मिलकर मुवी देखने हैं आगले दिन ओंसा अपने फ्रेंड के साथ इस च्ट्रडी कर रहा था उन जब सुन की तरब देखता है तो सुन कोफी बनाने में बीजिता तो ऐंगसा से पूछता है क्या तुम जाना नहीं चाहते की सुन कोन है और काँ से आया है ओंगसा कहता है हमीं जानना चाहता हूं तो मांग कौन कहता है तो फिर तुम जाकर उससे पूछ यू नहीं ले दी ओंगसा कहता है अगर वैं मुझे बताना चाहेगा तो वैं खुद ही मुझे बता देगा और यहां कहकर ओंगसा सुन की तरफ देखने लग जाता है सुन जब ओंगसा की दिखता है तो ओंगसा बस स्मेल कर देता है नेक सीन में दिखाते हैं ओंगसा के पेरेंट्स ओंगसा से मिनने के लिए आते हैं और डैड नान से कहते हैं कहा है वो लोटनी लड़का तो नान ओंगसा को आस लगाती है और उससे कहते हैं कि तुम्हारे पे निकलता है तो सुन बाहर चला जाता है लेकिन बिना द्यान दिवी अपने परेंट्स के पास आ जाता है क्या हुआ तुम आजकल घर क्यों नहीं आते हैं मेरी एक्जाम आने वाली है तुम्हें अभी बहुत जादा इस्टरी में बेजी हूं तो यहां सुनकर मॉम नान से कहती है कहीं मैंने कुछ गलट तो नहीं सुन लिया ना नान कहती है वेल यह आदर सच है आधी वक्त इस टॉर में एल्फ करवाता है और बागी के वक्त यह स्टरी करता रहता है और इसका एक ट्यूटर भी है और यह करकर नान जब सुनकी तरफ देखती है तो वहां पर सुन नह हां से पोचति यह कौन है वह घैदा है जब कुछ चलत सिका रहना है तो तुम्हें सब कुछ अच्छा खाना यह स्टरी सीओं और सरारत नहीं करने थे अरिड़त है जिंप केंचिजी मम कहती है हम लोग तुमारी चिंता किसे ना करें तुम हमारी एकलोते पेटे हो और तुम बहुत ज़्यादा सरारती भी हो अंगसा कहता है नहीं मम में सरारती नहीं हूँ और सभी लोग हस खिल किला कर बाती करने लगते हैं पर जिन भी ओंगसा के माम डेट को उसके पास दिखाया जाते हैं, माम अंगसा के पास ही सुझाती हैं, और डेट ओंगसा को देखकर बहुत ज़्यादा रोने लग जाते हैं, फिर से पास्ट में सिप्ट होता हैं, ओंगसा के पेरेंस अब जाने लगते हैं, और सुन बस दू नहीं हुए पताया कि नम्हारी परंस तुमसे मिनने के लिए आए थे और लुग तुम्हार कानी के दिने के Nawas पहुष्य तो ऑने संग्याने में डाल लेकिन तुम तो वहां पर थे ही नहीं इसलिए वो सुन कहता है किसी को याद करना बुरी बात कैसे हो सकती है। ऑंकसा कहता है क्योंकि आप जिस परसन को याद करें वो ओविसली मैं तो नहीं हूं। सुन कहता है तुम्हें कैसे बता कि वो तुम नहीं हूं। अंकसा कहता है क्योंकि मैं तो यहीं पर हूं तो आपको मुझे याद कहने के कोई तरत नहीं है तो इसके पर को उसी कोईन मांगता है सुन उसी कोईन दे देता है लेकिन इस पार ऑंगसा गेम कहने से पहले कोर्षिप प्री करता है और फिर गेम खेलता है और जब बॉल निकलती है तो वह सुन से कहता है अगर इसमें रिंग निकली तो मैं आपको दे दूंगा और जब ऑंगसा उस बॉल क उपन करता है तो उसमें रिंग निकल जाती है तो वैंस उनको पैनाने लगता है लेकिन वो रिंग काफी ज़्यदा छोटी थी तो सुन कहता है इतनी छोटी रिंग मैं कैसे पैन सकता हूं और यह काकर सुन अपने हाथ का प्रेस्टेट निकालता है और उसमें उस रिंग को ड स्क् लेकिन तुम आचाना चाहरी हो जुराए यह सब में लंबे वाक्त से सोच रहा हा था लेकिन यह सब मैं अपार्टमेंट मिलने की पाथ सभी को बताना चाहता था नान जुनके जाने का मन बना लिया निशन कहता है तुमने औंकसा को सबता दोंगा और जब बाहर भरक कर रहा था तो फूर्टा की पास आता है और उसे मुवी टिकर देते भी कहता है साइध मैं तुम्हारे साथ मुवी देखने के लिए नहीं जा पाऊंगा क्योंकि मैं बहुत जल्द यहां से जाने वाला हूँ और मुवी उसके पाद ध्रिली जोगी तो हम दोने साथ में मुवी नहीं देख पाएंगी औंगसा सुन से कहता है लेकिन आप कहाँ पर जा रहे हैं औंगसा कहता है बस यहीं कई आसपास में ही रहूँगा औंगसा कहता है तो आप यहां से कब निकल रहे हैं सुन कहता है मैं कुछ दिनों में यहां से चला जाओंगा ऐंसा कहता है लेकिन अपने आजन्यक जन्यका मन क्यों बनाया सुन कहता है ओंसा मैं भी अपने घर जाना चाहताऊ ओंसा कहता है हम लोग फिर दुबारा तू मिलेंगे न तो सुन Share कहता है। उंकसा सुन से कोई बात नहीं कहता क्योंकि बस सुन के जाने से बहुत ज़्यादा दुखी था और फिर उंकसा मुवी दीखने भी जाता है वहाँ पर उसकी मुलाकात सुन से होती है लेकिन यह पहले मुलाकात की तरह नहीं थी क्योंकि उंकसा सुन के जाने से बहुत ज़्या राज हो ओंसा कहता है नहीं मैं आपसे नाराज नहीं हूँ सुन कहता है तुम आपके बारे में और जानना चाहता हो सुन कहता है जब मैं तुम्हारी उमर का था मैं भी किसे से प्यार करने लगा था बिना उसे जाने पेचाने लेकिन जब हम लोग बढ़े वे तो मुझे रियलाइज हुआ हर लोगों की अपने अपनी ज्चाही होती है अंगसा कहता है तो आपकी इच्छा क्या है सुन अंगसा के नौज को पिंच करता है और फिर उससे कहता ह अंगसा फिर से सुन को किस करने लगता है सुन भी किस को र Посक्राइब लेकिन उसकी आँखों में आस्वा जाते अगły दिन ऑंसा की अपार्टमेंट जाता है और उससे कहता है अब वक्त ताग अगया है लिए सवक Figast कर रहा था तब उसके नजर उसकी phone पर जाती तो यसिं तभी आप आंपर सुना जाता है औरप्र सुन देखता है स्क्रिमा करने वाला है तो सुन की तीक्ष़ को बहुत आएग दो काफी तुकि नजारा तो गाइस एपिशोर में हम आज एक क्या हूं लाइक सेर वजिनल को सब्सक्राइब कर लेजीगा तैंकी पो रोजिंग बाई